दोस्तों, दोस्तनियों, सहेलों, सहेलियों, मासातो, मारोटो, भाई और बहनों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, मजे में होंगे, खैर खैरियत से होंगे और तो और जहां भी होंगे एंजॉय कर रहे होंगे अपनी लाइफ को। अस्सलाम वालेकुम प्यारों, मेरा नाम है काफ अली और आप देख रहे हैं TALEEM KA GHAR। दोस्तों, हम कहते हैं कि ये मुल्क कितना अच्छा है यार, ये कितना खूबसूरत है। तो दोस्तों, आज के दिन जो दुनिया का सबसे बेस्ट कंट्री है वो canada है एपिड्स बीडी के मुताबिक। तो दोस्तों, आज canada कंट्री की सात चीजों के बारे में बताऊंगा कि वो क्यों बेस्ट कंट्री है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। पहला, इकोनॉमी, मईशत। दोस्तों, canada में इंडस्ट्रियलाइज्ड इकोनॉमी में अनलिमिटेड एक्सेस है, जिसकी वजह से ये कंट्री अपने प्रोडक्ट्स की प्रोडक्शन को इंक्रीज करता जा रहा है और भी ज्यादा, और अपनी मईशत को स्ट्रॉन्गेस्ट कर सकता है। और आए दिन ये अपनी इकोनॉमी को 2.3% स्ट्रॉन्ग करता जा रहा है। टैक्सेस भी यार बिल्कुल ही कम करता जा रहा है, लेकिन यार इन्फ्लेशन भी 2.3% बढ़ती ही रहती है। दूसरा, हेल्थ, सेहत। दोस्तों, canada का हेल्थ डिपार्टमेंट भी यार बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे कैनेडियंस को फ्री हेल्थ केयर मिलती है, क्योंकि वहां के लोगों का कहना है कि हेल्थ इंसान का एक फंडामेंटल राइट है और हर कोई वहां ट्रीट हो सकता है, नहीं परवाह कि कितना खर्चा होता है उसकी बीमारी पे, जस्ट फ्री। तीसरा, एजुकेशन, तालीम। अरे अरे ये तो मेरे चैनल का नाम है यार, नाम आ गया तो यार SUBSCRIBE भी कर दो ना प्लीज। कैनेडियंस अपनी एजुकेशन पे ज्यादा से ज्यादा पैसे स्पेंड करते हैं। canada इसी वजह से मोस्ट एजुकेटेड कंट्री में भी आता है। प्राइमरी से लेके जो उनकी यूनिवर्सिटी की सारी एजुकेशन पे ये बहुत ही फोकस करते हैं, हमारे जैसे नहीं कि मैट्रिक के बाद खुदा हाफिज यार खुद ही पढ़ लो। चौथा, कल्चर, सकाफत। दोस्तों, canada में कोई एक कल्चर नहीं होता, वहां मुख्तलिफ लोगों के लिए सबके लिए अहमियत है। लेट सपोज न्यूज़पेपर के वहां की news agencies English, Italian, Arabic और बहुत सारे कल्चर से रिलेटेड एजेंसीज है जो डिफाइन करते हैं कि हर एक कल्चर वहां मौजूद है। इटैलिक इटालियन को, अरबिक मुस्लिम्स को और ऐसे ही बहुत सारी एजेंसीज। पांचवा, scenery, खूबसूरती। दोस्तों, ये मुल्क अपने खूबसूरती की वजह से भी बहुत ही मशहूर है। हर साल मिलियंस ऑफ विजिटर्स canada को घूमने के लिए आते रहते हैं। दुनिया का यह दूसरा बड़ा मुल्क है एराजी के लिहाज से, जिसकी वजह से इसकी बहुत सारी जमीन गैर आबाद और कुदरती खूबसूरती से भरी हुई है, जिनमें सबसे खूबसूरत टोरंटो इलाके को कहा जाता है।
छठा Wildlife जंगली जानवर। दोस्तों Wildlife तो वैसे हर ही मुल्क में कहीं ना कहीं पाई जाती है, लेकिन यहाँ की बात अलग ही तरह है क्योंकि यहाँ पे ठंड में रहने वाले जानवर बहुत ज्यादा पाए जाते हैं, क्योंकि Canada का टेम्परेचर काफी ठंडा होता है और उसी हिसाब से वहां जानवर होते हैं। हाँ, कुछ बहुत गर्म इलाके भी पाए जाते हैं वहां पे। सातवां फूड, खाना। यार खाने से याद आया कि मैंने खाने के मुतालिक दो वीडियोस बनाई हुई है जो कि स्क्रीन पे आ रही होंगी, इनकी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में रखी हुई है, आप बाद में चेकआउट कर सकते हो। Back to the video. दोस्तों Canada का फूड भी काफी औसम है। दुनिया के तकरीबन बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स के ब्रांचेस इस कंट्री में पाए जाते हैं जो कि इस लैंड को एक फूड रिच लैंड भी बनाते हैं। वैसे यार आपका क्या ओपिनियन है ये सारी बातें सुनने के बाद? अगर कुछ रह गई तो वो मुझे Comment बॉक्स में बता देना, मैं डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों आप सबको कैसी लगी ये वीडियो जवाब Comment में मुझे जरूर बताइएगा। और अगर यार ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो Like और SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा हमारे Channel TALEEM KA GHAR को। और दोस्तों इसी के साथ अपने भाई को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।